अपने पसंदीद प्लेटफॉर्म पर प्रेजन्ट है और आप अच्छे से आर्टिकल को जो भी हम लोग पढ़ाते हैं उसको अनाल्सिस कर रहे होंगे जैसा कि आप सभी को पता है कि हम लोग जो डेली देन हिंदू न्यूज आर्टिकल जो एडिटोरियल इनाल्सिस होता है जो आपके मेंस में काम आता है और जो न्यूज इनाल्सिस होता है और प्रेलिम्स मेंस दोनों में काम आता है तो उसको हम जो इनाल्सिस करते हैं उस पर तो साल बकराते हैं और notion साथ साथ बनवाते हैं तो आप लोग उसको एक्शली तरीके से देखिए सही तरीके से व्यू कीजिए उस पर नालसिस कीजिए और उस पर जितना हो सकेmore प्रैक्टिस कीजे तो फ्रेंड्स आई हम लोग बिना किसी देरी के अपने आर्टिकल पर चलते हैं आज जो आर्टिकल आया है वो आर्टिकल है अग्राउंड वियो आप दा इंडियन इस्पेस पालसी 2023 को लेकर के और इसमें बहुत सारे बाते कही गई हैं इंडियन इस्पे इंडियन इस्पेस पालसी किस लिए आई है उसका एम क्या है अबजिक्ट्व क्या है वगएरा वगएरा तो फ्रेंड्स हम लोग बिना किसी देरी के अपने आर्टिकल पर चलते हैं आज बहुत सारे आर्टिकल कवर करने हैं तो यहां पर यह कहा गया है कि अभी अप्रेल म पालसी लांज की गई है रिलीज की गई है या कुछ वर्सों तक यह काप करेगी जैसा कि आप सभी को पता है और इस इस पेस इंडिस्ट्री के द्वारा इसको बहुत पाजिटली तरीके से लिया गया है जो यह पालसी आई है लेकिन इस पालसी को इन्होंने सुरू में ही क यहां है कि इसको आवसकता है एक सुटेबल लिजिसलेशन की लेजिसलेटन की जो अस्थाई रूप से वैधानिक तरीका होता है और असपस्ट जो नियम और विनियम होते हैं उसको लागौ करने की आवसकता है यानिकि इनका कहना है कि जो यह 2030 की पालसी लेकर के आये है इसमें वैधानिक नियम अस्पस्ट नियम रूल एंटरगलेशन की क्लिरटी होना चाहिए और ये भी करते हैं कि ये जो पालसी आई है पहली जीज की ये second space age लेकर क्या आई है अब ये second space age क्या होती है जो इदस अप्रेल 2023 को लेकर क्या आई है इन्होंने क्या है कि भारत का जो अंत्रिक्ष है आधुनिक जो अंत्रिक्ष है वो पहले जो पहली स्पेज एज थी जो 90 से थी 90 की दसक से लेकर के काफी लंबे समय तक थी 20-30 सालों तक थी उसने जो है बहुत सारे गे जो एम्स होता है उसको अचीव किया लेकिन यह जो सेकेंड इस्पेज एज है यानि कि सेकेंड इस्पेज पाल से जो 2030 आई है यह पूरी की पूरी जो इस्पेज की छमता होती है विसाल छमता होती है उसका यूज करेगा और उसका यूज यह किस परपस में करेगा कंट्री की परपस में कंट्री को हल्प करने के तो यह second space policy जो है country को help करेगा अगर 1990 के दसक में हम लोग जाएं तो 1990 से जो इंडियन space industry थी जो इसरो का जो work रहता था 1990 से ले करके वो इसरो जो है क्या काम करता था कि जितना भी अंतरिक्ष से संबंधित कारे होता था अंतरिक्ष से संबंधित जितनी भी economy कारे होते थे वह सब कुछ खुद बखुद डिफाइन करती थी और उसमें जो private sector था वो private sector बहुत ही कम मात्रा में था जैसा कि आप सभी को पता है कि 1990 का जो दसक था भारत के लिए वो बहुत ही काटो भरा था मुश्किल भरा था और उसमें लिबराजीसन की जो पालसी आई थी 1991 में 1991 में उसी के आसपास कि ये बात कर रहे हैं कि वहाँ पर जो था वो तो था ही लेकिन वहाँ पर private को जो है बहुत limited राइट दिये गए थे और वो जो limited राइट दिये गए थे वो केवल और केवल इसरो की डिजाइन और उसकी विश्यस्ता को बिल्डिंग करने के लिए दिये गए थे लेकिन जो second space से शुरू हुआ है अभी 2023 में उसमें private को ही लेकर के शुरुआत किया है उसने क्यों क्योंकि जब कोई विवस्था शुरू में आती है तो उसको infrastructure की आवसकता होती है 1990 के दसक में भारत के पास जो infrastructure था वो इस्ट्रॉंग नहीं था इस्ट्रिक्ट नहीं था तो लगभा को सवस्था को प्राप्त करने के लिए भारत को एक लंबा इंतजार करना पड़ा एक लंबी पालसी के तहद प्राप्त किया लेकिन अभी भी inadequate है अब परयाप्त है और जो जो स्टेज है अब जो सेकेंड इस्पेस एज आई है पालसी लेकर के आई है वो प्राइबेट सेक्टर को लाइसंसिंग को लेकर के टीबी चैनल को लेकर के इंटरनेट के ग्रोथ को लेकर के मोबाइल टेलफोन को लेकर के और स्मार्ट फोन के इमर्जेंस को लेकर के यानी कि नए स्मार्टफोन की जो उभर रहा है उभरती हुई जो स्मार्टफोन की टेडेंसी है उसको लेकर के आई है और आज जो इस रोका बजट है वो एक्ष्प्रॉप्मेंटली लगबाग एक दसमोर स्भी बिलियन डालर का है लेकिन इंडिया की जो इंडिया जो इस m प्रोग्राम है इंडिया के उसका जो एनुवल ग्रोथ देखा जाए वो सेटलाइट बेस्ट सेवा देते हैं वो एनुवल में डबल ग्रोथ में पहुंच गए है यानि कि वारसिक जो उनकी बिद्धी होती है वो दोरे अंकों में पहुंच गई है और ये सब सेवाएं जो है सेटलाइस्ट बेस्ट और एकोनॉमी उनका जो बेनिफिट है एक ऐसा इनुवार्मेंट इनेबल हो ये एक ऐसा इनुवार्मेंट इनेबल करेगा यानि कि एक ऐसा इनुवार्मेंट ये निर्धारित कर रहा है कि इंडियान इस्पेस जो इंडस्ट्री है भारतिय अंतरिक के लिए तो और यही नहीं करेगा दो हजार तीस तक साथ बिलियन डालर जो करेगा उसके अलामा ये दो लाख जॉब यानि कि नौकरियां सीधे तोर पर पैदा करेगा तो ये जो पालसी है अभी जो है इस तरीके से इसको लागू जो किया जा रहा है वो उसको कुछ उसमें इस्ट्रक्चल रिफाम करने की आवस्यक्ता है अब ये कह रहा है कि जो पहली सेटलाइट कम्यूकिशन पालसी थी वो 1997 में काइडलाइन के साथ जारी की गई थी इसको जो है उदारवादी में लाया गया था लेकिन इसने इतना ज़्यादा जो है अच्छा प्रिफॉर्म नहीं किया इतना ज़्यादा जो एक्सपेक्टेशन था वो नहीं फुल्फिल कर पाया अधिक मात्रा में और आज की जो दसा है आज यह यही बतारहें कि यह Life क्यों गई है जो आज की जो दसा है जो भारत्य घरों में टीवी चलते हैं उनके लिए जो ट्रांसपॉडर्ड्र बीम होते है वो पहली चीज की बिदेशी सैटलाइट के द्वारा आयोजित किये जा रहे है और आधे से जादा जो वार्सिक आउटफलो हो रहा है वो बिदेसी डालर का हो रहा है बिलियन डालर जो हो रहे हैं बिदेसों में जा रहे हैं यह यहाँ पर चिंता कभी से है क्योंकि अंतरिक चिशेतर में भारत जो सुधार दिख रहा है भारत ने जो है आधे से जाद़ ट्रांस्पांडर प्रोवाइट किया जा रहा है भारती गरों में सिनेमा के लिए टीवी के लिए तो इससे क्या होगा विदेशी मुद्रा जो बिलियन डालर्स है वो बिलियन की मात्रा में दे से बाहर जा रहा है और इसके अलावा जो रिमोट 2011 में उलाया गया 2016 में इसने जो है नेशनल जीयो इस्पेटिकल पॉल्सी का अस्थाल लिया था और इसे 2022 में लिबराइस किया गया अभी जो इंडियन यूजर्स हैं मैक्सिमम जिसमें सेक्योर्टी एजंसियां भी सामिल है और डिफेंस एजंसी भी सामिल है वो जो है एन् यानि कहने का आसा है कि बीदेशी सुरोतों से ये लोग जो बीदेशी सेटलाइट जो हमको आंकड़े प्रोवाइड करते हैं अभी भी सुरक्षा एजंसियां और बहुत सारे भारती यूजर्स डिफेंस एजंसिस ये लोग जो है बीदेशों से जो डाटा खरीते हैं उसक जो ड्रॉप्ट इस्पेस एक्टिविटी बिल था वो 2017 में लाए गया और विचार बिमर से चलता रहा उस पे फिर ये जो है 2019 में लैप्स हुआ लोग सभा में गया और ये नए बिल जो लाए गया है इसमें इंट्रिडूस जो किया गया दो हजार इकीस तक आया यानि 2017 से लेकर कि 2021 तक लेकर किया आया है लेकिन अब लगता है कि इससे जो है नई पालसी को जो इंडियन इसपेस पालसी एक समानता आगई है उसकी बातों को इसने पूरा क्पूरा वही तत्य ले लिया है डॉप्ट इस्पेस एक्टिविटी बिल जो लाया गया था अब यह बता रहे हैं कि difference क्या है यानि कि Indian Space Policy जो 2023 में लाई गई थी वो लाई गई है वो पिछले जो efforts किये गए हैं उससे बहुत difference है या 11 पेज का पूरा का पूरा documents है जिसमें बहुत सारे definitions और visions सामिल है और develop सामिल है उनके commercial presence की बात की गई है इसपेस का जो अंतरिक्ष का वाड़िजी कुपियोग होता है वो सब बात की गई है और सुझाओ दिया गया है private sector की सुझारेता की गई है private sector को जो है इसमें सामिल क करने का सुझाओ दिया गया है कि ये जो है महतवपूर इसके orders हो सकता है और पूरे के पूरे जो space economy है इसका महतवपूर ये चेंज साबित हो सकता है और इसके लिए उसने ये पाच पॉइंटस जिन्योंने गिनाया है कि पाच पॉइंट बना सकता है जैसे define करता है कि भारत में जो सोचियो एकोनॉमिक्स डिवलप्मेंट है, सेक्योर्टी है, इन्वार्मेंट की प्रोटक्शन्स है और लाइफ का प्रोटक्शन्स है, पीस्फुल एक्स्प्लोरेशन, आप आउटर्स मने की बाहरी जो अंतरिक्ष है, उसका सांती पुरूरक जो उप्योग है, वो सिक्टर को भी समाइद किया गया है, अब एक एक करके हम लोग उसमें देखते हैं कि क्या-क्या उसमें रिफरेंस किया गया है, पहला सेक्योर्टी और सेक्योर्टी को लेकर के इस उज है, जो सीधा-सीधा फोकस कर रहा है सिविलियन और पीस्फुल एप्लिकेशन्स पर, यानि कि नागरिकों के लिए जो अंतरिक्ष का उपयोग होगा वो यूद्ध के लिए नहीं होगा, उसका उपयोग जो हम करेंगे अंतरिक्ष का यूज सेक्योर्टी के लिए सिविलियन रूप से करेंगे और सान्थी पूरूर वक्त धंग से यूज करेंगे, दूसरा कि इस पेस बेस्ट जो यानि कि जो अंतरिक्ष प्याधारित इंटेलिजेंस है, रिकंसन साइंस है, सर्विलाइन सेवा है, कम्निकेशन से, पोजिसिंग इस्तिती है, नेविगेशन है, कैपिबिल्टीज है, ये सब जो है, डिफेंस सर्विसिस के द्वारा जो बढ़ रहे हैं, जो महत पूर्ण हैं, ये सब किया गया था, दूसरा, इंडिया ने अभी सक्सिस्फुली, 2019 में एंटी सेटलाइट मिशन किया था, और इसी सल में जो 2019 था, इसने ये जो प्रोग्राम था भारत का के इंडिया सेटलाइट मिशन, इसने क्या किया था, इसने डिफेंस स्पेस एजनसी का प्रारूप खीश दिया था, तयार कर दिया था, और Defense Space Research Organization में इसको पूरा का पूरा बदल दिया था इसके अलामा Defense Oriented Space Security Policy को लेकर के चला था और यह जो Defense Oriented Space Policy लेकर के आई है यह सिप्रेट होगा सिप्रेट डाकुमेंट्स होगा इसका एक अलग प्रारूप होगा जैसे National Policy है नासा की लेकर के वाइट हाउस वहाँ पर क्या देखता है Science Technology का डेपार्टमेंट और नासा है वो अपना Commerce Transports यह सब देखता है उसी तरीके से यह Responsibility दी जा रही है इनको कि आप जो Space Based Services है इंटेलिजेंस और सर्विलाइंस नेवीगेसन यह सब तो करें है इसके अलामा जो अंतरिक एंटी सेटलाइट डारेक्ट यह सब जो सेवाएं होती है यह सब जो Important Missions है इसके लिए Defense Space Agency या Defense Space Research Organizations यह दोनों जो है Responsible है Defense और Defense Oriented Space Security Policy को लेकर के और यह डाकुमेंट से इनका जो इस तरीके के जो मिसन है उनका सिप्रेट डाकुमेंट से होगा और दूसरा यह क्या कह रहे हैं है दूसरा इनका कहना है कि जो इन स्पेस है 2020 में जिससे सेट अप किया गया था यानि कि Indian National Space Promotion and Authorization Center उनका जो रोल्स होगा Department of Space, ISRO और स्ट्रेटजी को लेकर के होगा वो स्ट्रेटजी रणनीतिक भूमिका निपाएंगी डिफेंस यह ISRO की इन स्पेस के विसे में यह कहा जा रहा है और यह जो निव स्पेस इंडिया लिम्ट्टिट आई है इसे 2019 में पब्लिक सेक्टर के लिए तयार किया गया था यह ISRO की Commercial Unit है आपको यहाँ पर ध्यान देने कि जिरूँए थे जो ISRO की Commercial Unit है वो New Space India Limited है इसे 2019 में लाए गया था और ये जो तीसरी बात है वो इसरो के उपर कही गई है कि इसरो को जो है जो ट्रांजिशन अवस्था में प्रैक्टिस करते हैं इसरो प्रजेंट टाइम में इसरो का जो आपरेशनल स्पेस सिस्टम है मैनुफेक्चरिंग सिस्टम है इससे बा पाहर निकलेगा इसरो और इसके बाद जो मिच्चर सिस्टम है यानि कि जो इस लांचिंग कर तरीका होता है जो कामरिशनल एक्स्पलोरेसन का जो परिपक्व तरीका होता है वो ट्रांसफर किया जाएगा किसको इन सब इंडरस्ट्रियों को transfer to industries for commercial exploration जो industries होती है commercial industries होती है ISRO की जो NSIL है New Space India Limited उनको जो है इन सब कारियों को सौपा जाएगा कि जो commercial work है satellite को launch करने की satellite को उसका commercial use करने की वो ये सब देखेगा और ISRO जो है किस पे focus करेगा क्योंकि ISRO ने अपनी जो वाड़िजिक साका है उसको अब ISRO जो प्रैक्टिस सिट है जो मौजूदा समय में जो ISRO प्रैक्टिस करता है लेकर के निर्माड और उसकी जो संचालन उपग्रों के संचालन को लेकर के उसको जो है क्या करेगा उससे बाहर निकलने का उसकी पालसी है अब जो है ISRO रिसर्च और टेवलप्मेंट पे फोकस करेगा एडवांज टेक्नालजी के उपर और जो नए सिस्टम से उसको रिलाइज करेगा राश्ट्री जो परपिक्ट है राश्ट्री जो कारभार है उसके अलावा जो इंटरनेशनल इसूस है वहां पर यानि की कहने का मतलब है यह है कि राश्ट्री राश्ट्री लेबल पर इंटरनेशनल लेबल पर जो ISRO का वर्क है वो न्यू टेक्नालजी रिसर्च को लेकर के नई टेक्नालजी रिसर्च पर अपनेशनल इडवांस टेक्नालजी पर यह अपना रिसर्च करेंगे नई सिस्टम्स को लेकर के आएंगे जो इनका इस पेस अबजिक्ट है राश्ट्र के लिए उसको लेकर के चलेंगे और अपनी टेक्नालजी को यह सेयर करेंगे प्रोडिक्ट को सेयर करेंगे और बेस्ट प्रैक्सिस करेंगे नान गौर्मेंट जो उद्यम सोते हैं नान गौर्मेंट जो इंटाइस्ट हैं उनके लिए और गौर्मेंट कंपनीज के लिए तो यह जो लागू होगा इस तरीके से जो इसरो का work होगा वो concentrate हो जाएगा बहतरीन technology के लिए बहतरीन manpower के लिए और एक तरीके से इसरो का केवल और केवल work होगा research and development of space technology advanced form और चंद्रयान जो इसरो जो valuable manpower है जो एक तरीके से कहा जाता है कि जो बहुत biggest asset है manpower, talented manpower qualified and talented manpower किसके लिए चंद्रयान और गगनयान जैसे mission से के लिए वो अपना कारिभार देखेगा उसको खोजेगा धूड़ेगा इसरो की जो commercial arm है NSIL वो जो है interface करेगी अब interface किस रूप में करेगी industry के साथ करेगी commercial वारता लाप करेगी और एक कुसल उद्यम यानि कि कुसल टेकनालोजी जो support कुसल टेकनालोजी जो है और प्रभावी टेकनालोजी ट्रांसफर करेगी जो उसको लेने के योग्ये हैं जिनका वर्क है यानि कि जहां जहां उपियोग उसका हो सकता है NSIL ने NSIL का जो वर्क है वो commercial के रूप में आ गया है पूरा का पूरा पूरा जो नियोकेशन है जो कुसल छमता प्रभावी योगदान है जो उन्नक टेकनालोजी का जो प्रभाव है वह सब सपोर्ट करने के लिए आ गया है अब NSIL के पास यानि कि लेंदेन का जो कारभार था वो सब NSIL देखेगा अब प्राइवेट सेक्टर के जो रोल की बात कर जिया रही है कि जो प्राइवेट सेक्टर है चोथा ये जो चोथा पॉइंट है यह जो है प्राइवेट सेक्टर है और यह एलाउट क्या करता है NGES यह क्या एलाउट करता है बिंदू से बिंदू तक यानि कि सुरू से लेकर के अंद तक सारी जो इसपेस सेक्टर से की गतविदिया होती है किनके माध्यम से अस्थाइट और संचालिंग जो इसपेस अबजेक्ट होता है उसका इस्टेबलिस्मेंट और उसका आपरेशनल तरीके से और जो ग्राउट बेस ऐसेट होता है जो रिलेटेट सर्विस है जैसे कम्यूकेशन, रिमोट सेंसिंग, नेवी गियेशन ये सब जो सेवाएं हैं ग्राउट बेस सर्विसेस ये सब प्राइवेट सेक्टर लेकर के चलेगा NGES उसको जो है जो पालसी आई है उसमें अनुमती देता है सेटलाइट जो है स्वैम का हो सकता है या खरीद कर हो सकता है या लीज पर हो सकता है कमनुकेशन जो सर्विस है वो पूरे इंडिया में हो सकता है या उसके बाहर हो सकता है और रिमोट सेंसिंग जो डाटा है वो इंडिया में भी हो सकता है या इंडिया से बाहर हो सकता है NGES क्या करेगा कि NGES डिजाइन कर सकता है आपरेट कर सकता है, क्या आपरेट कर सकता है, लांच वीकल आपरेट कर सकता है, इस पेस ट्रांस्पूरेशन के लिए जो अंतरिक्छ की में परिवहन सुविधा होती है, कोई चीज ले आने, ले जाने की उसकी जिम्मेदारी, अब NGE जो की प्राइबेट सेक्टर है, उसका डिजाइन करना, उसका आपरेट करना, उसका इंफराइस्ट्रक्चर करना, उसको इस्टेबलिस करना, अब यह सब NGE देखेगा, और NGE अब जो है, इंटरनेशनल टेली कम्नुकेशन यूनियन के साथ इंगेस्मेंट करेगा, एंड कामर्सियल रिकवरी करेगा, जो खगोली रिसोर्से होते हैं, उसका वाड़िजिक जो रिकवर किया जाता है, वाड़िजिक रूप से जो इंगेस्मेंट किया जाता है, अब उसका करभार NGE देखेगा, एक साथ तरीके से अगर कहा जाए, कि अब प्राइवेट सेक्टर को जो है, वो इस्पेस के लिए पूरी तरी NGE को वो टास्क दे सकती है, अब जो NGE की एक्टिविटीज है, वो गाइडलाइन बनाये रखने की है, रहेगी, रेगुलेशन की रहेगी, यानि कि NGE का जो कारे करने का तरीका है, जो कारे प्रडाली है, जो सिस्टम है, वो जो दिशा निर्देश किये जाएंगे, इन इस यमन जो किया जाएगा, वो इन स्पेस के द्वारा किया जाएगा, और इस तरीके से गौर्मेंट इंटाइज, और इन जीज के लिए जो इन स्पेस है, वो एक सिंगल विंडो का एजनसी के रूप में उसको देखा जाएगा, कि सिंगल विंडो एजनसी के रूप में यह का यो पूरा पूरा जो गौर्मेंट और इन्जी की पड़ाली है जो दिशा निर्देश है वह इंसपेस देखे गया और फानली इन्सपेस से उमीद की जाती है यानि इनी सपेस से जो एकसेप्ट किया जाता है कि create a stable and pre-detable regulatory framework यानि कि एक अस्थाई regulatory framework दहांचे के तहतिया कार करेगा जो निश्चित करेगा कि जो बिभन प्रकार के NGE के हर फिल्ड में जो प्ले किया जाता है NGE का जो कारपडाली है जो प्ले किया जाता है जो उसको regulate करेगा जो उसको एक सुनिश्चित दिशा में जो guideline है उसको provide करेगा और ये जो है industry clusters यानि कि जो commercial industries clusters होते हैं उनको भी promoting के लिए तयार करेगा उनको भी promote करेगा एक regulator यानि कि एक नियामक guidelines के साथ और उत्तर दाइता के साथ उत्तर liabilities issues के साथ यानि कि एक जैसे कोई card system होता है कोई धाचा होता है तो उसके उपर कोई authority होती है जैसे भारत में banking system है तो banking system के उपर RBI का बहुत strict guideline होता है उसी तरीके से जो NGE का work होगा वो पूरे के पूरे private sector है NGE और उसका जो कारबार है पूरा का पूरा ground based assets related service communication सब कुछ उसके लिए खोल दिया गया है उसके उपर जो authority बैठाई गई हो इनी space बैठा दिया गया है लेकिन यहां पर एक बात की गई है कि अभी जो present time में है gap को लेकर के बात की गई है जो पालसी लाई गई है इनी space के लिए वो बहुत ही महत्वाकांची पालसी है कोई बात नहीं है लेकिन अभी इसके पास कोई समय खाका नहीं खीचा गया है जो की आवस्यक है आगे ले जाने के लिए अभी इसके पास समय नहीं अभी इसको जो है अभी जो इसको आकार देने का कार्य होता है जो इसको फ्रेमली किया जाता है अभी उस पर कोई कदम नहीं उठाया गया है और यह बहुत आवस्यक है कि इसको जो है एक समय के साथ करें अभी इस उरों के लिए भी यह समय नहीं अभी मतलब यही कर रहे हैं कि अभी समय जो इन इस पेस है अभी उसने यह नहीं तेंग किया है कि कितने समय में वो सब यह करेगा कितने समय में गाइडलाइन जा रहे करेगा कोई टाइम बाउंड नहीं किया है या टाइम को लेकर के इस पेसलिए आरेखित कर रहे हैं दूसर इंस्पेस के लिए सीडूल जारी करेगा कब जो है रेगुली टार्मवर्क आएगा तो यह सब कह रहे हैं कि एक फ्रेमवर्क की बहुत ही आवस्यक है जितनी जल्दी हो सकी उतनी जल्दी आवस्यक है रूल्स को लेकरके रेगुलेट को लेकरके और FDI को लेकर के, लाइसेंसिंग को लेकर के, गवर्मेंट खरीद को लेकर के, ताकि एक नए जो इस्पेस स्टार्टप हैं उसके लिए, लाइबिल्टी के लिए कि अगर कोई नियमों का उलंगन करता है, उसके लिए कहां पर अपील किया जाए, तो यह सब जो इनका कहने का जो आसे है कि अभी जो इनिस्पेस पॉलसी आई है, इनिस्पेस को रिगुलेटरी अथार्टी के रूप में जो कहा जा रहा है, अभी उसके लिए कोई गाइडलाइन जारी नहीं की गई है, उसके लिए भी कोई समय का खाका नहीं की चागया है, कितने समय में किया जाएग और यह बहुत आवस्यक है कि तमाम जो मुद्धे हैं डिस्प्यूट सेटल्मेंट है, फ्रेमवर्क है, गौर्मेंट प्रोक्यूर्मेंट है, लाइवेल्टीस है और लाइसेंस है प्राइवेट सेक्टर से को यह सब करने के लिए कहां पर अपील किया जाए अगर कोई इसी बात होती है तो अपील एथार्टी क्या होगी, उन सब के लिए अभी कोई भी बात नहीं की गई है और अगर कोई रेगुलेटरी बाड़ी होती है तो उसके लिए नीट्स किसकी होती है, लेजिसलेटिव एथार्टी की जैसे रिजर उबैंक अस्थापित किया गया था 1934 में RBI Act के तहट, फिर इसके बाद 1992 में CAB Act के तहट Securities and Exchange Board of India अस्थापित किया गया था, टेलिकॉम रेगुलेटरी अथार्टी ट्राई जो है 1997 में अस्थापित किया गया दोनों के लिए वो एक authorized का काम करेगा, और प्रजिन टाइम में जो ये positions है, functions की, वो space का जो functions है, वो सब जो कुछ भी देख रहे हैं, वो इसरों के चेयर्मेन के ही रूप, इसरों के चेयर्मेन देख रहे हैं, तो इसको जो है regulate करने की जरूरत है, पूरी तरीके से government के और इसको एक धाचे में लाने की जरूरत है, regulatory system को, 2023 की जो policy है, इस पेस की, वो forward looking document की तरफ देख रहा है, जो मतलब की एक आगामी जो documents होता है, आगामी जो बढ़ने का तरीका होता है, इस पेस में, उसकी तरफ हो दे रहा है, और ये बहुत ही अच्छी पाहल है, अच्छ अभी क्या जरूरत है, कि हम अभी जो है, एक frame प्रदान करें, necessary रूप से बैधानिक frame प्रदान करें, time frame प्रदान करें, बैधानिक रूप से, और ये जो framework है, ये क्या करेगा, वास्तों में ये, अगर इसको एक वैधानिक दृष्ट कोर मिलेगा, बैधानिक framework मिलेगा, बै सेकेंड स्पेस एज है वह सक्सेस्फुली रूप में आ जाएगा सक्सेस्फुली लांच हो जाएगा तो इनका यही कहना था यह पूरा हमने आपको बताया कि इसमें क्या है अब आपके उपर यह कुश्चन्स बनता है कि जो इंडिया की स्पेस पालसी है सेकेंड अभी जो द अब यहां पर बात जो है वो की जा रही है पुतिन सहाग की दफालाउट आप पुतिंग हेल्पिंग में नाटो ग्रेट अगेन इनका कहना है कि पुतिन की जो कारेवाही है पुतिन का जो कारे करने का तरीका है उन्होंने एक तरीके से फिर से नाटो को बहुत मजबूत बना दिया क्यों कि अभी हाल ही में क्या हुआ कि नाटो में जो नार्थ अटलांटिक ट्रेटरी आरगनाजिशन होता है वा अपनी सीमा पर यानि कि रसीया की सीमा पर लगबग लगबग धोगुना हो गया कैसे दोगुना हो गया क्योंकि अभी अप्रेल 2023 में फिनलैंड जो है 31 में सदसे की रूप में जोड़ा गया है आपका प्रिलिम्स का कोस्चन से कि 2023 में फिनलैंड कौन सा सदसे नाटो में जोड़ा तो फिनलैंड जोड़ा और स्वीडन जो है वो बहुत ही जल्दी उसका मिंबर बन जाएगा तो एक जो नाटो की सीमा होती है रसिया के साथ वो पहले से लगबग दुगनी हो गई कायम करता है और नार्थ का नार्थ कंट्र जो लंबे समय से जो नार्डिक कंट्री हैं फिनलैंड और स्वीडन ये लोग पहले क्या थे पहले जब इनको नाटो में सामिल करने के लिए कहा गया था तो इन्होंने मना कर दिया था और ये जो है मलिट्री से हटा लो मलिट्री से हटा करके अपना पहले सोसल एकोनामिक जो बहुत इंपोर्टन्स होता है किसी भी कंट्री के लिए उस पर आप अपना डेवलप्मेंट कर लिए अब ये उस पर अपना डेवलप्मेंट कर लिए इसके बाद जब इनको लगा कि अब हम परि रसिया के साथ इनका जो समबंद था वो अच्छा था स्वीडन के साथ और ये फिनलेंड के साथ लेकिन उतना भी अच्छा नहीं बरी के पूरे यूरोप में बू चाला दिया उसका बू राजनीतिक परदृल की चेंज कर दिया और इंग की व्रेण देश हैं जो पडोसी हैं पूर्वी यूरोप के वो सब अब एक जुठ हो गया तो इस हिसाब से पूरा का पूरा राजनीतिक प्रद्रश ही इनको चेंज हो गया रसिया का एक्षन हुआ और यूरोप में एकता आ गई रसिया के साथ जो है यूरोपियन यूनियन का इंगेजमेंट कभी भी इतना आसान नहीं रहा क्यों क्योंकि जो अधिकांस देश हैं जो इसके मिंबर्स हैं उसमें से सब एक जुठ नहीं थे सब के विचार एक समान नहीं थे क्यों क्योंकि यूरोपियन कंट्री में जैसे यह लोग जो है रसिया के लिए सौफ्ट कार्नर थे यानि की रसिया के प्रतिक कभी कभार बोलते तो थे लेकिन उसके बिप्रतिये उतने ही साफ्ट तरीके से रसिया के साथ पेसाते थे और जो बाल्टिक इस्टेट है जैसे इस्टोनिया, लाटविया, लेथोनिया ये सब जो है रसिया के साथ इनका जो है अलग पत था तो ये रसिया का जो इन्वेंशन हुआ यूक्रेन में उसने ना केवल यूरोपियन को जो है दुती विस युद्ध के एरा में धकेल दिया पीछे कर दिया उसने European की जो इस्थिती थी जो image थी European Union की उसको एक मेच पर लाके खड़ा कर दिया और इनके जो पडोसीज निवर में वे फेल नजर आते दिखाई दिये European Union में आपस में जो उनकी संगता थी जो उनका संगता वो फेल नजर आते दिखाई दिये इस तरीके से रसिया का जो एक्षन है वो ग्राउंड लेबल पर European Union को एक जुट जिस तरीके से किया है इसके पहले European Union कभी इस तरीके से एक जुट नहीं हुए थे तो पुतिन को क्या लगा? पुतिन को लगा कि हम attack करेंगे तो पुतिन actually attack क्यों किये? क्योंकि उनके दरवाजे पर अमेरिका सेना की उपस्ते थी, नाटो सेनी की उपस्ते थी और जो रसिया की सीमा थी वो नाटो देशों से मिलती है तो पुतिन को ये बरदास्त नहीं था, अपनी संप्रभुता को ले करके उन्हों आटेक कर दिया अब आटेक करने के बाद पुतिन को लोगा कि ये जो चोटे-चोटे कंट्रीज हैं, ये डर जाएंगे लेकिन डरने के बजाया है, वो क्या काम किये, कि और अपनी बिसालता को बढ़ा लिए, एक जुट हो गए और रसिया के दरवाजे पर और ज़्यादा नाटो सनी की उपस्थती हो गई अब फिनलैंड और स्वेडन को जो सामिल करने में इनका जो बजट आया होगा, जो इनका खर्चा आया होगा, जो मिलिटरी तैनाती को ले करके आया होगा वो पहले से जाहिड सी बात है कि इनका reconstruction करने में, command structure करने में, पहले से कहीं अधिक है, इसके विप्रीत अब रसिया को भी उतना ज़्यादा expenditure करना परेगा, अब रसिया क्या काम करेगा अपनी जो military है, वो नार्थन सीमा पर, नार्थन एरिया पर, और कालीन गर्द एरिया प वहाँ पर reconstruction करेगा, वहाँ पर अपनी build-up करेगा military को लेकर के, और जो bartering है, जो सीमा है फिल्लैंड की, नार्थन एरिया की, जहां से सिंट पेटरबर्ग से मुरुमासक तक, वो रसिया का core region है, यहाँ पर रसिया जो है, रसिया का रड नीतिक और economic दोनों महत होए रसिया क क्या कर रहा है, नाटो अब रसिया के जो है, दर्वाजे तक एक तम पहुंच चुका है, अपना जो अंत कर रहा है और रसिया के दर्वाजे पे जा कर रहा है, तो जाहर सी बात है, यह रसिया के लिए जो है बहुत चिंता का भिसे होगी, पुतिन यह भी उम्मीद नहीं कि यह होंगे कि यह दोनों जो नार्डिक देश हैं वो इतनी जिल्दी नाटों में सामिल हो जाएंगे। अब यह दूसरा आटेंसन क्या खेच रहा है आर्टिक के उपर जो आर्टिक संग मना है। यानि कि ततकाल रूप से जो एक एरिया है नार्डिक कंट्रीज के लिए वो आर्टिक रीजन को लेकर के हैं। और नाटों का आपस में ही स्टेंड आफ हो चुका है। बार्डर एरियास को लेकर के। और यह भी नहीं। इसने जो है अगर इस पर थोड़ा सा भी लिटिल अटेंसन किया जाएं। तो यह जाहिड सी बात है बहुत बड़े रूप में यहां पर खत्रा उत्पन हो सकता है या एक तरीके से आमना सामना के स्थिति यहां पर पूरे वातावरण में आ सकती है। तो आर्टिक रीजन का जो महत हुआ है आर्टिक रीजन को लेकर के जो नाटो और रसिया में खिचा होता है अभी चूंकि यूकरेन का युद्ध चल रहा है यहां पर जो आर्टिक का मुद्ध उठाया गया है वो नाटो से है नार्टिक कंट्री से है चूंकि क्लाइमेट और आप परियापत रूप से जो उसमें आयल है यानि कि तेल की जो वहाँ पर उपस्थती है गैस की और मिनरल रिसूर्सेस की जो उपस्थती है वो सब वहाँ पर बेहतरी धंग से उपलब्द है और वो सब वहाँ पर इनकी जो उपलब्दता है उसकी वहाँ पर कॉंपलिक्सिती करते हैं यानि कि नाटो और रसिया में लेकर के इन सब की आपस में चुनोतियां जो है वहाँ पर आ रही है क्यों कि वहाँ पर मिन्राल्स हैं आईल्स हैं गैस हैं तमाम तरीके के अनिकानी संसाधन हैं और क्लाइमेट चिंस्कों लेकर के हैं जो इसके बाद क्या है कि अपार्ट फांड़ यानि कि कनाटा यूनाइटिट इस्टेट और रसिया के लामा जो नार्डिक कंट्रीज हैं य आर्टिक अफेयर से जुड़े हुए हैं सीधे उनके उनसे जो है उनसे संबद हैं और रसिया और इन सब के बीच यानि कि नाटो मेंबर्शिप नौर्डिक कंट्रीज के बीच पहले भी अस्थानी तोर पर आमना सामना हो चुका है और अब यह जो नाटिक कंट्रीज हैं जो अभी ने नाटो के मिंबर बने हैं इनके लिए एक नया जियो इस्ट्रेजिक आयाम लेकर के यह आर्टिक जो आर्टिक का जो भविस है इन नय डाइमेंसन के साथ लेकर के आएगा इस नया डाइमेंसन के लिए नाटो के सदसे बन गया है तो जाहिर सी बात है अब इनका जो संयोजन है अब वो रसिया के लिए अधिक चुनोती पूर्ड हो जाएगा रसिया अधिक अधिक जो है आमना सामना करना पड़ेगा रसिया के लिए बात क्या थी कि रसिया जो है साथ चलने के बज़ाए उसने आमना सामना किया नाटो के साथ एक बिकल के रूप में लेकिन यह जो मिलेटरी एक्संस है इसने सब कुछ चेंज कर दिया रसिया चाहता तो साथ चलने के जो को हैबिटेशन होता है जो साथ साथ चलने की जो सभावना तरीके से जो बात की जाती है वो लेकर के चल सकता था लेकिन उसने सोचा कि हम मलेटरी एक्षन से सबको भाइबीत कर देंगे तो ऐसा नहीं हुआ उसके ठीक विप्रीत हुआ तो जो यूक्रेन है वो यूक्रेन पर आक्रमण करके पुतिन यही चाहते अब आप सोचते हैं कि कितनी भयंकर मिस्टिक थी कि किसी को हथियार के दम पर डरा देगा नाटो का जो इक्सपेंड था वो पुतिन सोचे कि हम यूक्रेन पर आक्रमण कर देंगे तो इसके बेसिस पे नाटो का विस्तार रुख जाएगा इसके विप्रीत क्या हुआ कि न और यह बहुत सारे तमाम मुद्दे को लेकर के आगया तो नाटो के लिए जो इक्स्टेंस था जो इक्जिस्टेंस था वो अब मोर जस्टिफिकेशन हो गया अधिक ज़्यादा नयाए परोड तरीके से हो गया बहुत सारे जो कंट्रीज हैं वो अपनी जो सिक्योर्टी है वो नाटो के द्वारा जो आर्टिकल दिया गया है आर्टिकल 5 उससे उसको उसमें सामिल हो रहे हैं नाटो के आर्टिकल 5 को देखते हुए बहुत सारे जो कंट्रीज हैं वो अपनी सुरक्षा के लिए नाटो में सामिल हो रहे हैं तो नाटो को जो है बिश्तृत करने में चेत्र में जहां पर आए दिन रसिया और नाटो को लेकर के होता रहता था नोग जो को और भी चुनोती पूर्ण बन गया तो इस तरीके से ये जो पुतिन का कदम बता रहे हैं नाटो को महान बनाने को लेकर के अब इसमें इंडिया क्या कर सकता है? इंडिया कहां इसमें ठाहरता है? इंडिया की इस्तिति अपजर्वेशन की क्या है? इंडिया का जो नाटो के साथ expect है वो limited है. क्योंकि इंडिया इन सबसे अलग रहता है और अधिकान से जो वारता लाब की जाती है पॉलिटिकल डायलाग की जाती है और नाटो के विस्तार पर इंडिया जो है रणनीतिक रूप से एकदम चुप है चुपी साथे हुए है तो यह आवसकता क्या है भारत को आवसकता इस पर बोलने की नहीं है क्लोजली वाच करने की है क्लाउट इमर्च को ले करके इसका जो रिजल्ट होगा इसका जो परद्रिश से होगा कि नाटो के विस्तार से क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है कहां तक यह युद्ध जा सकता है कहां पर यह रुकेगा इसका इंड क्या होगा विबाद का हल निकले गए नहीं इस पर इंडिया को closely watch करने की ज़रूरत है और रसिया जो है अपना जो रसिया के पास अभी कुछ ही friends मौजूद रूप में बने हुए है लेकिन इंडिया उनमें से एक है और यह मासों को जो है balancing power नहीं प्रदान कर सकत क्यों क्यों कि इंडिया खुद से परिशान है और इंडिया इतना सक्षम नहीं है कि वह नाटो से लड़ जाए रसिया को लेकर के तो यह रसिया अच्छी तरीके से जानता है कि इंडिया हमारा साथ इस पर नहीं दे सकता है maintain नहीं कर सकता balancing सक्ति संतुलन एक जो होता है नाटो का बिरूध किया है आलरेडी जो है उसको अपने against बताया है आलरेडी इंडो Pacific छेतर में उसका जबर जस्त एक strict तरीके से बिरूध कर रहा है रसिया को जो है अब चाइना मिल गया तो यह जो दियस हैं रसिया हो चाइना क्योंकि रसिया की जितनी विवाद है वो चा खाते हैं तो दोनों जो है आपस और इन दोनों के विवाद नाटो और अमेरिका के विरुद्ध है तो जाहिर से बात है दो के दोनों आपस में एकदम सघन मित रूए अब ये दोनों इन्डिया का और चाइना और रसिया का एक शात हाना भारत के लिए अच्छी इस्तेती नहीं है। और वैसे भी अभी हाल के वर्सों में उत्तरी छित्रों में जो नार्डिक रीजन है वहाँ पर प्राइम नरेंदर मोदी जो है वो वहाँ पर दौरा करके आए है को पन हेगन में सेकंड जो इंडिया नार्डिक सम्मिट हुआ था मैं 212 में यह भारत की जो रड़नीती है उसकी आपरिती जो है एक राडार पर है और जो भारत का डीप इंट्रेस्ट है कॉपरेशन है वो सहयोग देने को लेकर के भारत वैसे भी किसी जब अपनी लडाई नहीं लड़ता त जब है यह बहुत करेगा तो सानती दूद्र बनकर काम करेगा और वही अप्लिकेणबल भी है वही अच्छी इस्थे होती है क्योंकि युद्द के बाद लोग शानती ही जाते है तो नाटो का जो अंब्रेला है वो पूरी तरीके से इंडिया की ऑच्छेक स्ट्रेटीक उस पर जो है इंडिया की रड़नीती जो है वो अब देख रहे हैं इंडिया के े मिनिस्टर से इंडिया की जो डिलीगेसी हैं, वो अब ये इस पर observation करनी के उनको जरूरत है कि नाटो का जो वहाँ पर साइन है जो नाटो का presentations हैं, वो किस हद तक किस से जाकर के आर्कटिक सेतर से मिलता है नार्डिक जो कंट्रीज हैं क्योंकि भारत को आर्कटिक सेतर में आपजरवर का दर्जा प्राप्त है और आर्टिक पालसी को भारत प्रमोट करने को लेकर के मल्टी लेबल अस्तर पर तो फिनलेंड जो नाटो का विडिऊ करता है चायना का जो वतिम है नए नायर्टिक स्तिट को ले करके और चाइना चेतर अर्शीय कुले करके इस चृत्र में वह आर्गेटिक चृत्र के सैन्यकरण और उसके अफेक्ट ले theme करके बात करता है कि अगर ये दोनों आ गए तो वहाँ पर जो सेनिकरण की सिती बन सकती है उससे इंडिया और जो तमाम और देशाँ उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा तो इंडिया जो की ग्लोबल ऐ complex का रोल निभा रहा है उसको उसका जो Global Actor role निभाने को जो लोग कहते हैं उसका तो अभी test होगा उसका परिखण किया जाएगा कि जो New European Security Architect हुआ है NATO के दौरा नई European जो सुरुक्षक पद्दती है जो रसिया के दौरा जो नहीत की गई है रतिया के दौरा जो उसमें तयार की गई है नई European Security नाटो के दौरा वहाँ पर इंडिया कैसा अपना लीडरिशिप करेगा, कैसा अपना उसको रड़नी तेंग करेगा, ये इंडिया के लिए बात होगी, तो फ्रेंट से ये के पूरा बेहतरी नाटिकल था है, और ये नाटिकल जो है, एक बहुत बेश्ट है, क्योंकि ये नाटो को फिर से महान कर रहा है, ये देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, इसने जजमेंट को लेकर कहा गया है, इसमें कुछ खास नहीं है, खास यही कहा गया है कि अभी जो साउथ अपरिका से 12 चीते आये थे भारत में, वो उसमें से दो आल्रेडी डेथ हो गई है, एक जो पहले से ही उसमें इंफेक्शन था, यानि कि गुर्दे में संक्रमर था और इस तरीके से जो डेथ हुई है, उसको जल्दबाजी में नहीं देखना चाहिए, अभी जो भारत का ये जो एमबिशन है, प्रोजेक्ट चीता, ये 15% पर कारेट वर्क कर रहा है कि 15% ही कम्प्रिट किया है प्रोजेक्ट चीता, और आगे के दसकों में 35 चीता लाने का भारत के द्वारा प्रत्येक वर्स है, इस तरीके से जो एनिमल्स फैक्टर्स हैं, जो उनका नेचुरल कंडीशन होता है, कि जहां पर वो रहते हैं, जो उनका हैबिटेट है, यहां पर मातपूर्ड ये है कि जो नेचुरल डैनमिक होता है, जो नेचुरल तरीके से वो लो चीतास थे उनके द्वारा घायल कर दी गई और उसको इलाज के दोरान जो है वो डेथ हो गई उसकी तो इसको भी देखने की बात की जा रही है को उसको जो है सही तरीके से जो एड्मिनिस्टेशन से उसको आप जर्व करें और गिर में जो पापुलेशन गुजरात में जो ग आइक नहीं हुए कई देखों के परिडाम थे और इस तरीके से अगर कई जगां पर यह आलोचना की जाती है कि भारत की चीता प्रोजेक्ट यह शफल नहीं हो पाएगा यह जो ट्रॉंस लिसन है यह सही तरीके से नहीं हो पाएगा तो अभी इस पर जो है गढ़ना करना ए जी चीता रखने के लिए पर्यापत नहीं है उसको अन्य किसी दूसरे में रखना चाहिए तो इनका यही काना है कि इतनी जल्दी जो है जो जीना मरना है वो तो लगा रहता है लेकिन इतनी जल्दी किसी प्रोजेक्ट को ले करके इस तरीके से वक्त बेजारी करना कि प्रोजेक्ट चीता फेल हो गया वो भारती जलवाई में सर्वाइब नहीं कर सकता तमाम जो तरीका है वो अभी बारहाल ठीक नहीं है और जो एड्मिनिस्ट्रेशन से जो हमारे बनने जीव के जो लोग रहते हैं उनको करने के क्या हो सकता है उनको पहले चीज़ की एक तरीके से कांसुलेशन करने की जरूरत है एक्सपर्ट में जो नाविया साउथ अपरिका के जो एक्सपर्टेज्ट है उनके साथ विचार मिमर्स करने की जरूरत है और पारमपरिक तरीका लाने की जरूरत है उसको अध्यान करने की जरूरत है जो पारमपरिक तरीका जो ये जो चीता हुज होते हैं वाइल्ड कैट्स होते हैं इनको प्रोटेक्टिव करते हैं और इनका जो एक उचित दिसा में जो बढ़ने का जो कदम होता है वो उनको और ये आगे ये से चलता रहेगा तो यहाँ पर manager को जो बात कही जा रही administration system को कि उसको decide करने की जरूरत है उसको एक criteria देने की जरूरत है clearly defined करने की जरूरत है ताकि वहाँ पर जो guideline जारी हो उसको follow किया जाए और जो managing systems होता है जो administration system होता है जो wild light का observation किया जाता है कि कैसे उनक सिकार रोका जै कैसे उनको बढ़ाया जै कैसे उनको gain किया जै वह सब इस पर जो है अध्यान करने की जरूरत है और वह इनको decide करने की जरूरत है को इनके आद्यान में सामिल हो अथवा ना सामिल हो तो यह त्रेंट्स यहां का जो अर्टेकिल है वो यह कर रहा है कि इतनी जल्दी कोई कदम उठाना ठीक नहीं है तो यह देखें यहां पर एक अर्टेकिल आए है चुकि आज 11 मई है तो यहां पर तोखरन परिक्षण को लेकर और यसाय वाहिसों पारिक्छा को लेकर के सांट सुरक्चा कारू लीन और। कहा गया है कि जो इंडियन एकोनामिक ग्रोथ के साथ हो कह रहा है इंडिया में कि एकोनामिक ग्रोथ हो रहा है इंडिया में देखा जाता रहा है वो दुर्भागे पूर्ड तरीके से यहां पर जो मजदूर है उनकी जो वर्क प्लेस पे एक्सिडेंट हो जाते हैं वे डित ह हो जाते हैं वो यहां पर कह रहे हैं कि वह बहुत दुर्भागे पूर्ण है और उनमें सही इतनी ज्यादा जो डेथ होती है वह पहली चीज की माप नहीं की जाती वो खतरनाक इस्टेज में है वो खतरनाक जगह पर कारे करते हैं और उनका जो एक्सिडेंट होता है उनके आंकड़े भी पूरे तरीके से नहीं किये जाते और यह आंकड़ा जारी किया है डारेक्टरिक जनरल फैक्टरी एडवाइस सर्विसेज ने लेब 50 फैटिलाइट हुए थे 3812 खायल हुए थे 2020 में जो टेबल वन का आंकड़ा इनको दिखा रहा है फिर इसके बाद यह कहते हैं कि यह जो आंकड़े हैं पहले चीज कि उसको सही तरीके से लाने की जुरूत है उसको सही तरीके से करने की जुरूत है क्योंकि यह आंकड़े उनको भारी मातरा में भरने की जुरूत है फिर यह कहते हैं कि जो इनका कारिक है कि परियाबत रूप से उनको कोई दवा या उनको पैसा प्रवाद नहीं किया जाता है MSME sector जो फारमल सेक्टर से होते हैं उनको GDP से निकाल दिया गया और जो 90% जो GDP थे उसमें सामिल थे और 22% जो है registered factories है 35% जो है उसमें खतरनाक रूप से सामिल किये गए हैं तो बिशाल डूप में जो MSMEs है जो 33% इंडिया का GDP सामिल करता है वो सेप्टी रेगुलेशन में सामिल ही नहीं है तो इस तरीके से जो भारत के दोरा कदम खींचे गए हैं जो यह conditions है अभी present time में वो बहुत ही harmful है बहुत बहुत harmful है और फिर इसके बाद इनका कहना है कि करने कि क्या जरूरत है कि जो implies होते हैं वो अपना पैसा बचाने के लिए दवा नहीं कराते हैं तो उनको पहले चीज की सेक्ट्री प्रदान की जाए दूसरा जहां पर वो वर्ग करते हैं अगर उनके साथ कोई दुर घटना घटना हो जाती है तो वहां जो factory के करमचारी होते है फैक्ट्री जो मालिक होते हैं ओनर्स होते हैं वो क्या काम करते हैं कि उनको लाइबिलिटी जो होती है जो लीगल प्रासेस होता है उससे दूर भागने के लिए तूरंत वो factory workers को मुआपजा देने की घोशला कर देते हैं और किसी सरकारी या धिकारी से मिल करके वहां पर अ लीगल तरीके से बचने के लिए प्राइवेट हस्पतालों में इनको भरती करा देते हैं और गौर्मेंट हस्पतालों में नहीं कराते हैं जहां पर उनको फैसल्टी स्कूस मिल सकती है तो यह इनडिया को जो है इस्ट्रक्चल इसूस जो आकुपेशनल सेप्टिक जो यान अगर इस तरीके से वर्क पद्धती नहीं होना चाहिए तो इंडिया अगर इस तरीके से हल्थ पर वर्क नहीं करेगा तो एक जो तो developing economy की बात की जाती है, sustainable economy की बात की जाती है, वो तो आप छोड़ दीजिए, एक सब इस समाज भी नहीं work कर सकता, मतलब कि equitable society भी नहीं बना सकता, तो यहां पर safety को लेकर के कहा गया है, social security को लेकर के कहा गया है, कि इन्डेयर ग्वर्मेंट की जो पालसी होती है, उसमें मुख्य रूप से यहां पर यह सामिल किया जाना चाहिए, social security को लेकर के, safety को लेकर के, और इन ड़्जन जो घायल होते हैं, उनको government hospital में सुबिधा परदान को लेकर के, वहां पर सुबिधा देने की बात की गई है, औ फैक्चर सुवे 2011-2020 में यह पूरे के पूरे आकड़े हैं इस पर आप लोग देखिएगा तो फ्रेंड्स यह पूरा का पूरा जो है आर्टकिल था और यह आर्टकिल जो हमने अनाल्सिस किया इसको लेकर के आप लोग जो कोश्चन दिये हैं वो सॉल्व करिएगा और यहां पर कुछ न्यूज है जो बहुत आए हैं यहां पर यह देखिए कि यहां पर भारती जो प्रदान मंतृच के दौरonn के दोरां जो गय थे उनको जो है अमेरिका बुलाया जा रहा है और अमेरिका इनको बुलाया जा पर और इनको वासलंग तन से इनिविटे संस आया है कि आप अमेरिका आई है, अमेरिका ये जाएंगे तो वहाँ पर जो bilateral corporations है, various sectors में, technology, trade, industry, education, research, energy, defense sector, health care, और ये जो है वहाँ सब बाते करेंगे, फिर इसके बाद फ्री open इंडो-pacific area है, वहाँ पर open trade को लेकर के बात करेंगे, उसके security को लेकर के बात करेंगे, educational exchange, climate change, workforce, development, health, security, उन सब को लेकर के ये बात की जाएगी, और global strategic partnership की बात की जाएगी, अभी देखिए, यहाँ पर एक news फीर है, वो news है, PM Unveil Plan for Museum in Central Security, अगले week, अगले week जो है, वो क्या होगा, कि भारत जो है, यहाँ पर यूग यूगीन भारत national, यूग यूगीन भारत national, यूग यूगी South Blacks और यहाँ पर ब्रधान मंतरी अगले week जो है, इसका उधगाटन करेंगे, इसमें जो है, कल्चरल होगा, पूरे तरीके से कल्चर दिखाया जाएगा, यूग यूगीन जो भारत national museum है, और इसमें पूरा का पूरा पांच हजार सालों से लेकर के जो various sections हैं, वो सब इसमे सामिल होंगे, और उसमें नो सो पच्चास कमरे होंगे, यही सब इसमें पूरा का पूरा दिखाया जाएगा, यह आप लोग याद करिएगा, तो friends यह पूरा का पूरा article था, news था, अब हम लोग मिलते हैं कल के lecture पर आप लोगों को पसंद आएगा, तो like कीजिएगा, नहीं